इसी फॉर्म में प्राइमरी के लिए सुधार हो रहा है तो आपको लॉगिन कर लेना है आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल करके। उसके बाद जो है इस तरह से जो है यहाँ पे अपडेट योर इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे one of one attempt left यहाँ पे लिखा गया है, यानी कि आपको एक ही मौका दिया जाएगा, वो भी छः मिनट के अंदर आपको करना है। अगर आप यहाँ तरह का खुलेगा जो आप फॉर्म फिल किए थे सारा कुछ, तो यहाँ पे अगर नाम में कुछ गड़बड़ है तो वो भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे अगर कुछ गड़बड़ है, यहाँ नाम में फादर नेम मदर नेम में कुछ गड़बड़ है तो वो भी चेंज कर सकते हैं। आधार नंबर है यहाँ पे। अब यहाँ पे मेन जो पॉइंट है यही वाला है पॉइंट है। आप जो बिहार के निवासी हैं यस नो आप यहाँ पे सिलेक्ट किए होंगे उस समय में, तो ये ये नहीं बदलेगा, ये ये जो है ज्यों का त्यों रहेगा। अब यहाँ पे कोई जो है कैटेगरी का कैंडिडेट है जो जनरल से फॉर्म को फिल कर दिया था तो वो भी जो है अभी चेंज कर सकता है, बट उनको जो है फॉर्म सॉरी उनको जो है कैटेगरी वाला जो है जैसे कि दस्तावेज है उसको अपलोड करने का मौका नहीं दिया जाएगा। अब दूसरी बात यहाँ पे है कि जैसे कि कोई एससी का कैंडिडेट एसटी सिलेक्ट कर लिया था उस समय में और दस्तावेज को जो है अपलोड कर दिया था, तो वो अभी यहाँ पे चेंज कर सकता है, है ना। यहाँ पे जैसे कोई बंदा बीसी का है और उस समय में बीसी का तो अपलोड किया था बट वो ईबीसी सिलेक्ट हो गया था, तो वो फिर से बीसी कर सकता है, इस तरह से हो जाएगा। यानी कहने का मतलब आपका यहाँ पे कैटेगरी में किसी भी प्रकार से गलती हुआ है तो यहाँ पे चेंज हो जाएगा, बट आपको नया दस्तावेज अपलोड नहीं होगा, जो पहले अपलोड किए थे वही रह जाएगा। साफ साफ यहाँ पे कोई ऑप्शन ही नहीं है। बाकी सारा कुछ यहाँ पे आप देख सकते हैं। कुछ और चेंज करना है, पता में किसी भी प्रकार से आपको लगता है कि गलती हो गया है तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद जस्ट यहाँ नीचे आएंगे, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद मेन जो पॉइंट है प्राइमरी वालों के लिए सिर्फ है, समझ लीजिएगा। आपके द्वारा उत्तीर्ण पात्रता दक्षता वर्ष 2000 जो है 12 से पूर्व नियुक्ति एवं कार्यरत शिक्षक के लिए है, तो ये सारा कुछ नहीं फुलफिल किया हुआ है। यहाँ पे आपका जन्म तिथि है, उसके जस्ट नीचे बाद देखिए मेन पॉइंट यही है जो B.Ed और deled दोनों किए हैं और लगातार लोग कह रहे हैं कि बैक डेट में जो है deled का जो है फर्जी डिग्री बेचा जा रहा है, तो उनका मान्य नहीं होगा मेरे भाई। मैं बार बार इस बात को कह रहा हूँ, इसलिए मान्य नहीं होगा क्योंकि वो deled तो लगा लेंगे लेकिन वो सीटेट उस सर्टिफिकेट से पास होकर के कैसे आएंगे, नहीं आ पाएंगे। ये ये उनके लिए ही सही होगा जो deled से जो है सीटेट पास हैं या इस बार deled से जो फॉर्म भरे थे सीटेट का पेयरिंग में और वो एग्ज़ाम दिए हैं तो वो पास होते हैं तो वो एलिजिबल हैं। बाकी बाद बाकी सब कोई लोग एलिजिबल नहीं है। कोई इस तरह का अगर डिग्री खरीद रहे हैं तो उनका पैसा बेकार चला जाएगा। यहाँ पे कहने का जो है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अभी जिनका B.Ed है और deled लगाना चाहते हैं यानी दोनों कोर्स किए हैं तो उनका अभी नहीं होगा। साफ साफ जैसे कि अतुल प्रसाद जी बोले थे कि अभी आपको बाद में मौका मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे 50 परसेंट अंकों के साथ मेरा deled लगाया हुआ है, सॉरी B.Ed लगाया हुआ है और यहाँ पे 50 परसेंट अंकों के साथ स्नातक से और शिक्षा स्नातक B.Ed या बी जो है B.Ed विशेष ठीक आउट है, यहाँ चेकआउट है, यहाँ पे जो है परिवर्तन करने का कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो आगे हम कुछ कर भी नहीं सकते हैं। हालांकि यहाँ पे आप छेड़छाड़ कीजिएगा तो हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे मेरा जो है ग्रेजुएशन और B.Ed डला हुआ है। जैसे ही हम यहाँ पे ऑप्शन आएगा deled लगाने का तो यहाँ पे जो है परिवर्तन हो जाएगा, यहाँ पे ट्वेल्थ आ जाएगा या ग्रेजुएशन भी रहेगा, उसके बाद जो है आपका deled का रहेगा। यहाँ B.Ed जो है ये सारा कुछ लिखा हुआ है ना, यहाँ deled हो जाएगा, तो वो चीज़ यहाँ पे मेंशन हो जाएगा और तब जा कर के हम बदलेंगे। बट यहाँ पे भी जो है कंडीशन है कि यहाँ पे आप जो है डॉक्यूमेंट को अपलोड नहीं कर सकते हैं, लेकिन बाद में जो मौका दिया जाएगा उसमें डॉक्यूमेंट अपलोड कराया जाएगा, तभी तो उनको पता चलेगा कि हाँ एक कैंडिडेट जो है deled वाला है, इनका पहले से B.Ed डाला हुआ था, तो उनको जो है deled अपलोड करवाया जाएगा। हालांकि बाद में ये ऑप्शन दिया जाएगा और ऐसे मात्र दो तीन हज़ार लोग होंगे जो दोनों किए होंगे, क्योंकि हमारे पास लगातार कमेंट्स वैसे लोग को लोगों का आते रहता है। तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे, यहाँ पे आपको कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है। अब यहाँ पे स्व घोषणा के बारे में दिया गया है तो यहाँ चेकआउट कर करके आपको छोड़ देना है, ज़्यादा अभी कुछ नहीं। और फाइनल सबमिट तो अभी करना ही नहीं है। जिनका गलती हुआ है नाम वगैरह वगैरह में आपका कैटेगरी में, तो उनको सारा कुछ देख करके यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है, सबमिट एप्लीकेशन पे। बाकी आपको कुछ नहीं करना है। जिनको जो है B.Ed की जगह deled लगाना है उनको कुछ नहीं करना है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। मैं बार बार इस बात को कह रहा हूँ, तो आप ध्यान देंगे इस तरह से, और आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और जो जिनका गलती हुआ है वो सिर्फ कर सकते हैं, जिनका गलती हुआ है वो करके फाइनल सबमिट कर दे सकते हैं। लेकिन जो आप B.Ed की जगह deled लगाइएगा तो वो आपको अभी कुछ नहीं करना है। अभी सिर्फ इसको तीन दिन का समय मिला हुआ है, अभी सिर्फ इसको एक बार देख लेंगे। यहाँ पे चेकआउट करने का ऑप्शन आता है, यहाँ मेरे द्वारा जो है प्राशैक्षणिक परीक्षा का आयोजन दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार तेईस तक, यानी कि ये अपेयरिंग वालों के लिए यहाँ चेकआउट करके सबमिट ही सबमिट करना है, समझे। जो अपेयरिंग में या तो सीटेट दिए हैं या तो आपका जो डिग्री है अपेयरिंग में था, जैसे कि B.Ed हो गया, deled हो गया, तो उनके लिए चेकआउट करना अनिवार्य होगा। अगर यहाँ पे चेकआउट नहीं करते हैं, यहाँ पे बॉक्स अभी जो है इंटरनेट की वजह से ऐसा है, यहाँ पे बॉक्स दिखेगा, यहाँ पे चेकआउट कर लेना है, नहीं कीजिएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा आपको। बाकी आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। जो B.Ed किए हैं, deled लगाना चाह रहे हैं, वो अभी कुछ नहीं करेंगे। और ऐसे कैंडिडेट जो कहीं से बैक डेट में डिग्री खरीद रहे हैं तो उनको जो है मौका नहीं मिलेगा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि उस उस डिग्री से आपको जो है सीटेट उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा, जो कि आपके पास नहीं होगा, तो आपका पैसा जो है पानी में चला जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। धन्यवाद, आशा करते हैं समझ गए होंगे।